Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम बोगनविलिया प्लांट के बारे में बात करेंगे जो एक permanent flowering plant है। जैसा कि अभी सर्दियों में सारे परमानेंट पौधों की डोरमेंसी पीरियड होती है, लेकिन ये एक ऐसा पौधा है जिसकी अगर आप अच्छे से केयर करते हैं, अच्छा फर्टिलाइज़र देते हैं तो सर्दियों में भी इसमें अच्छे फूल आएंगे। और आप देख रहे हैं कि इस पौधे में कितने फूल खिले हुए हैं, हर एक ब्रांच पे फूल आए हुए हैं, हर एक ब्रांच पे कलियां बन रही हैं, कोई भी ब्रांच खाली नहीं है। इस तरह से आप देख रहे हैं। तो आज मैं इसी टॉपिक पे बात करूंगी कि हम इसकी अभी क्या केयर करें और कौन सा फर्टिलाइज़र दें जिससे ये सर्दियों में भी अच्छी फ्लावरिंग करें। और इसमें देखिए ऐसे दो रंग पे फूल आए हुए हैं। जो पुराने फूल हो रहे हैं वो उनका कलर थोड़ा सा डार्क पिंक है और जो नए फूल आ रहे हैं वो रेड कलर पे हैं। तो दो रंग के फूल इसमें इस पौधे में खिलते हैं। तो बोगनविलिया में कई वैरायटी आती है, कई सारे कलर के फूल खिलते हैं और सभी की केयर एक जैसी होती है। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि इसकी प्रूनिंग करनी है, सॉफ्ट प्रूनिंग। आप जो भी पुराने फूल अगर खिल चुके हैं तो इसके फूल एक हफ्ते तक ऐसे खिले रहते हैं तो पुराने हो जाएं, फिर उसके बाद आप कट कर दें। तो देखकर ही पता चल जाता है पुराने फूल और नए फूल। तो आप पुराने फूल को कट कर दें और अगर आपके प्लांट में बिल्कुल भी फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो भी आप उसकी अभी सॉफ्ट प्रूनिंग कर दें। दूसरी चीज़ इसकी लोकेशन की आती है कि इसे कहाँ रखें। तो देखिए इसे पूरे दिन की धूप बहुत ही पसंद है। गर्मियों में भी ये प्लांट पूरे दिन की धूप में ही रहता है, तो सर्दियों में तो इसे पूरा पूरे दिन की धूप चाहिए ही चाहिए। अगर इसे पूरे दिन की धूप नहीं मिलेगी तो इसमें सिर्फ पत्तियां ही पत्तियां आएंगी, फूल नहीं खिलेंगे। तो आपको इसे ऐसी जगह रखना है जहां इसे पूरे दिन की धूप सुबह से लेके शाम तक की धूप इसको मिले। पानी भी इस पौधे में तभी डालना है जब ऊपर से एक इंच की मिट्टी सूख जाए। और अभी सर्दियों में अगर आप इसे इसमें एक बार अच्छे से पानी दे देते हैं तो लगभग तीन से चार दिन तक आपको पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये वाला ब्रांच देखिए, इसमें फूल नहीं आया है तो मैंने इसको थोड़ा सा ज़्यादा कट कर दिया है और बाकी सारे ही ब्रांच में फूल आए हुए हैं। तो ये हो गई इसकी केयर की बात। धूप इसको पूरे दिन की चाहिए और पानी मिट्टी सूखने पे ही डालना है। अब बात आती है कि फर्टिलाइज़र इसमें क्या डालना है और कैसे डालना है। तो सबसे पहले आप मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई कर लें और अगर मिट्टी थोड़ी सी गीली है तो सुबह गुड़ाई कर लें और शाम को मिट्टी सूखने के बाद ही उसमें फर्टिलाइज़र डालें।
गीली मिट्टी में आप कभी भी कोई भी फर्टिलाइज़र ना डालें, इस चीज़ का ध्यान दें। नीचे से सारी पत्तियाँ जो भी निकली हैं उसको कट हटा दें। ये देखिए इसमें टर्टल वाइन भी निकल गया है कटिंग से। तो मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई कर लें, किनारे किनारे जड़ों के पास गुड़ाई ना करें, किनारे किनारे से गमले में इस तरह से अच्छे से गुड़ाई कर लें। और अभी सर्दियों में जैसे अगर फर्टिलाइज़र देना है तो सुबह गुड़ाई करके अगर शाम को फर्टिलाइज़र देते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो जब भी फर्टिलाइज़र देना हो सुबह गुड़ाई कर लें और शाम को फिर उसमें फर्टिलाइज़र डालें, कोई भी फर्टिलाइज़र, चाहे लिक्विड हो या ड्राई फर्टिलाइज़र हो। तो देखिए मैंने इसके लिए क्या फर्टिलाइज़र लिया है। यहाँ पे मैंने लिया है ये केले के छिलके का पाउडर। केले के छिलकों को मैंने सुखा लिया था और फिर उसको पीस के ये पाउडर बना के मैंने रख लिया है। तो केले के छिलके में बहुत ही अच्छी मात्रा में पोटेशियम और फास्फोरस पाया जाता है, जो बोगनविलिया प्लांट के लिए बहुत ही अच्छा रहता है या किसी भी फूलों वाले फलों वाले पौधों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। और ये लिया है मैंने आलू का छिलका, इसको भी मैंने अच्छी तरह से तीन से चार दिन तक धूप में सुखा लिया है और इसमें भी बहुत ही अच्छी मात्रा में फास्फोरस पाया जाता है, जो फूलों को खिलने के लिए बहुत ही मदद करता है। बोगनविलिया ऐसा प्लांट है जिसे पोटेशियम और फास्फोरस रिच फर्टिलाइजर की ज़्यादा ज़रूरत होती है। यहाँ पे मैंने ये यूज की हुई चाय पत्ती ली है, इसको भी मैंने अच्छी तरह से धो के सुखा लिया है। इसमें भी नाइट्रोजन की मात्रा अच्छी पाई जाती है, जो पत्तियों को ग्रीन रखने में, हेल्दी रखने में मदद करता है। तो ये तीनों फ्री का फर्टिलाइज़र है। ये यहाँ पे मैंने थोड़ी सी नीम खली ली है, जिससे मिट्टी में कोई भी फंगस बैक्टीरिया ना लगे। तो ये एक तरह से एनपीके का काम करने वाला फर्टिलाइज़र है। यहाँ पे पोटेशियम, फास्फोरस और नाइट्रोजन की अच्छी मात्रा और बिल्कुल फ्री का फर्टिलाइज़र है। आपके किचन से ही निकलने वाले सब हैं। आपको बस थोड़ी सी मेहनत करनी है, इन्हें सुखाना है, चाय पत्ती को धोना है, अच्छे से धो के सुखा लें। बिना सुखाए धोए इस्तेमाल ना करें पौधों में, इस चीज़ का ध्यान दें, वरना फंगस लगने के चांस रहेंगे। तो इस तरह से आप मिट्टी में डाल दीजिए। मिट्टी को बीच में करके मैंने थोड़ा सा मिट्टी बीच में कर दिया था और उसके बाद किनारे किनारे सभी फर्टिलाइज़र को मैंने डाल दिया है।
तो केले के छिलके में बहुत सारे ऐसे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं जो फूलों को खिलने में, कलियाँ बनने में बहुत ही मदद करते हैं। किसी भी फूल वाले पौधे में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और बोगनविलिया में भी ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, आलू का छिलका और केले का छिलका। इस दोनों को सिर्फ आपको यही ध्यान रखना है कि इसको सुखा लेना है या फिर आप इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। केले के छिलके का लिक्विड फर्टिलाइज़र बना के भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने मिट्टी में डाल दिया और ऊपर से मिट्टी किनारे करने के करने के बाद इसको डाल दें और फिर ऊपर से मिट्टी से इसे ढक दें। तो ये बिल्कुल organic fertilizer है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और बिल्कुल फ्री का है, इसमें कोई एक रुपया खर्च भी नहीं होना है। तो आप इसका इस्तेमाल अपने पौधों पे ज़रूर करें, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट देगा। आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर करें अपने पौधों में। और बोगनविलिया प्लांट में अगर फूल नहीं आ रहे हैं तो ये फर्टिलाइज़र डाल के ज़रूर देखें। मिट्टी में फर्टिलाइज़र डालने के बाद यहाँ पे देखिए मैंने एक मग में एक लीटर के करीब पानी लिया है और यहाँ पे एक चम्मच मैंने एप्सम साल्ट लिया है। तो सर्दियों में पत्तियाँ पीली होके गिरने की समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है, तो एप्सम साल्ट पत्तियों को ग्रीन बनाए रखने में, हेल्दी रखने में मदद करता है। और यहाँ पे मैंने आधे चम्मच के करीब हल्दी पाउडर लिया है। आप फंजीसाइड पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे पौधे पे जो चींटियाँ वगैरह लगती हैं, कोई भी फंगस, उन सबको रोकने में ये मदद करेगा। तो अच्छे से पानी में मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे देखिए मिट्टी में डाल दिया है। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस इतना ही डालना है जितना मिट्टी पानी को एब्जॉर्ब कर ले। तो अगर आप इस तरह से अपने प्लांट की केयर करते हैं, बोगनविलिया का देखभाल करते हैं, ये फर्टिलाइज़र देते हैं, तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि सर्दियों में भी भर भर के फूल आएंगे। पूरे पौधे में आपको सिर्फ फूल ही फूल नज़र आएंगे। बस आपको धूप और पानी का थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देना है। फर्टिलाइज़र डालने के बावजूद भी अगर आप धूप और पानी में थोड़ा सा कमी या ज़्यादा कर देते हैं, धूप तो इसको पूरी मिलनी चाहिए, पानी आपको ध्यान देना है, बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। पानी अगर ज़्यादा होगा तो भी पत्तियां पीली होके गिरने लगती हैं। तो अगर इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके पौधे में भर भर के फूल आएंगे। तो वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.